नमस्कार दोस्तों, VINU KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में आपको अलसी या flaxseed के बारे में बताऊंगी। अलसी खाने का तरीका, इसके फ़ायदे, सावधानी, नुकसान, किन किन लोगों को खाना चाहिए, किन्हें नहीं खाना चाहिए, कौन से मौसम में ये खाई जाती है, क्या इसकी तासीर होती है, कौन कौन से रोगों के लिए अच्छी होती है। तो सबसे पहले तो दोस्तों एक बात बता देती हूँ मैं आपको, इसकी तासीर तासीर इसकी गर्म होती है, तो इसके खाने का सबसे बढ़िया मौसम होता है सर्दी। सर्दी का सबसे बेस्ट मौसम है, इसमें हम इसको खा सकते हैं। गर्मियों में अलसी बिल्कुल नहीं खानी चाहिए हमें, क्योंकि ये गर्म होती है, बहुत ही गर्म होती है इसकी तासीर। अलसी हमारे दिल के लिए बहुत अच्छा होता है, हार्ट अटैक की संभावना को काफ़ी हद तक कम कर देता है। इसके अलावा अस्थमा, डायबिटीज़, कैंसर जैसे रोगों को लड़ने में हमारी हेल्प करता है। अलसी खाने से दिमाग तेज़ होता है। आप इसको अपने बच्चों को भी दे सकते हो, यानी बच्चों को भी खिला सकते हो, लेकिन बच्चों को हम थोड़ी क्वांटिटी इसकी कम देंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि कितना हमें देना चाहिए बच्चों को। अलसी खाने से स्किन अच्छी होती है, चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती, चेहरा एकदम चमकदार बना रहता है। और अगर आपके बाल झड़ते हैं, आप गंजे होते जा रहे हो, या फिर बीच-बीच में से आपके बाल उड़ गए हैं, आजकल ये समस्या बहुत हो रही है, यानी लोगों के क्या है, बीच में से बाल उड़ जाते हैं, जैसे हम सिक्के नहीं होते गोल गोल, उस तरह से सिक्के बन जाते हैं बालों में, तो ये बहुत ही ज़्यादा समस्या हो रही है। इसके लिए भी ये सबसे बेस्ट इलाज है अलसी। अलसी अगर आप खाओगे डेली, आप अपनी डेली की डाइट में इसको शुरू कर दोगे तो आपके बाल उड़ेंगे नहीं, झड़ना भी बंद हो जाएंगे, और धीरे-धीरे जो आपके बाल उड़ गए हैं, गंजे हो गए हो, धीरे-धीरे वापस नए बाल उगना शुरू हो जाएंगे। हाई बीपी को कंट्रोल करता है। अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो भी ये आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप इसको अगर सुबह खा लेते हैं, लड्डू बना लीजिए इसके, और लड्डू बनाने के बाद हम सुबह छोटा सा एक लड्डू खा लेंगे तो कई देर तक, यानी कुछ समय तक भूख नहीं लगती, बहुत समय तक इसमें भूख नहीं लगती है। अगर आप मोटापे से परेशान हैं तो आप इसके लड्डू खा सकते हैं अलसी के। सुबह एक लड्डू खा लिया, आप शाम तक भूख नहीं लगेगी आपको, तो आप इससे अपना वजन कंट्रोल कर सकते हो। और अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हो तो आज से ही इसका सेवन शुरू कर सकते हो। सर्दियां भी चालू हो गई हैं, इसीलिए मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ। डायबिटीज़ के पेशेंट को इसके लड्डू नहीं खाने, डायबिटीज़ पेशेंट इसको सीधा ही खा सकता है। इसके जैसे बीज हैं, बीजों को हम थोड़ा सा सेक के ले सकते हैं, सेक के पाउडर बना सकते हैं, सीधा भी इसका पाउडर बना सकते हैं, लेकिन सेकने पे थोड़ा सा अच्छा टेस्ट आता है इसका। और एक से दो चम्मच हम डेली खाएंगे, पानी के साथ पी सकते हैं। एक से दो चम्मच डेली खाएंगे, दो तीन महीने में आप देखोगे कि आपकी डायबिटीज़ बहुत हद तक कंट्रोल हो गई है।
ये एक एंटी एजिंग का भी काम करता है। अगर बॉडी में कहीं सूजन है, चोट है, घाव है तो उसको ये बहुत ही जल्दी ठीक करता है। अलसी को कई तरीके से खाया जाता है, जैसे अलसी का पीस कर हम पाउडर बना सकते हैं। पाउडर बनाने के बाद इस पाउडर की हम रोटी, पराठा, लड्डू, हलवा, शरबत, पानी में, छाछ में, दूध में, दही में, किसी के भी साथ इसको खा सकते हैं। बहुत ही खाने में भी अच्छा लगता है। और इसको सब्जी की ग्रेवी में सूप बनाकर कई तरीके से इसको खाया जाता है। बात करें इसकी डोज की तो एक से दो चम्मच एक दिन के लिए काफ़ी होता है, यानी एक से दो चम्मच हम खा सकते हैं। अगर आप बच्चे को दे रहे हो तो सिर्फ एक चम्मच ही देना, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है तो बच्चों के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं होता। और प्रेग्नेंट लेडी अगर आपके घर में है तो उसे अलसी बिल्कुल नहीं देना। जो बच्चे को दूध पिलाती हैं महिलाएं, उनको अलसी नहीं खाना। जिनका पेट खराब है यानी दस्त हो रखे हैं, उनको अलसी नहीं खाना। इन लोगों के लिए अलसी नुकसानदायक हो सकती है। बाकी ये बहुत ही अच्छी होती है, बहुत सारे इसके बेनिफिट हैं जिनके बारे में हम बात कर ही चुके हैं वीडियो में। तो वो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।